देश के 17 राज्यों की 55 राजसभा सीटों पर नामांकन दाखिल करने की अंतिम तारीख आज 16 मार्च को होगी नामांकन पत्रों की जाच, 26 मार्च को होंगे राजसभा के चुनाओ, इसी दिन होगी मतगर्णा आज मध्यप्रदेश में बीजेपी की ओर से राजसभा के लिए नामंकन दाखिल करेंगे जोती रादित्त सिंधिया, हाल ही में बीजेपी में शामिल हुए थे सिंधिया, मध्यप्रदेश में सिंधिया के कॉंग्रिस वाले पोस्टर हटाये गए, कारकरताओं ने पोती कालि आज दिल्ली विधान सभा का विशेश सत्र एनर्सी और कोरोना वाइरस सहीत अन्य मुद्यों पर भी चर्चा संभव दिल्ली में कोरोना वाइरस के सामने आये हैं चार मामले कल से 31 मार्ज तक दिल्ली के सिनेमा घरों को बंद रखने का आदेश कोरोना के चलते राजधानी के स्कूल भी हैं 31 मार्ज तक बंद आज से लागू होगा विदेशी लोगों के भारत आने पर प्रतिबंध का नियम सरकार ने 15 अपरेल तक के लिए जारी किये हैं निर्देश विदेशों के वीजा पर लगाया है बैन कोरोना को देखते हुए सरकार ने लिया है फैसला कल डबलु एचो ने कोरोना को किया था वैश्विक महामारी घोशित आज से अगले आदेश तक राश्ट्रोपती के संग्राले को बंद करने का आदेश आम जनता के लिए बंद रहेगा संग्राले कोरोना को लेकर लिया गया फैसला कुछ दिनों पहले ही बंद किया गया था राश्ट्रपती भवन का मुगल गार्डन उन्नाओ पीडिता के पिता की हत्या के आरोप में कुलदीब सेंगर पर आज दिल्ली की अदालत सुनाईगी फैसला मामले में सेंगर के अलावा छे अन्न लोग भी हैं दोशी उन्नाओ रेप केस में पहले ही सेंगर को सुनाई जा चुकी है उम्र कैद की सजा भीमा कुरेगाउं हिंसा पर एनाईए की विशेश अदालत में सुनवाई आज नौ लोगों को बनाया गया आरोपी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये की जाएगी सुनवाई दिल्ली एन्सियार में आज हलकी बारिश होने के आसार आने वाले 24 घंटों में जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हेमाचल परदेश और उत्रा खंड में बारिश और बरफबारी की संभावना मौसम विभाग ने जारी की रिपोर्ट आज हटेगी प्याज के निर्यात पर लगी हुई रोक भारत सरकार ने अक्टूबर 2019 को लगाई थी प्याज के निर्यात पर पाबंदी खीमतों के नियंतरण में आने के बाद सरकार ने लिया फैसला शुरुआत में ने ने पाल को निर्यात की जाएगी प्याज बाद में बंगलादेश भी प्याज भेज सकेंगे व्यापारी और कल इतिहास की सबसे बड़ी गिरावट के बाद आज रहेगी शेयर मार्केट पर नजर कल सेंसेक्स ने लगाया था 3919 अंकों का गोता झाल